स्पीटी एक्ट विशेश कानून की वज़ा से संथाल परगना में आदिवासियों के किसी भी प्रकार के जमीन की खरीद बिक्री नहीं हो सकती है यहां तक कि लेस के मामले में भी स्वामित्व परिवर्तन पर रोक लगी हुई है इस रोक को हटाने के लिए सरकार ने पहले ज जमीन अधिग्रहन समेत कई प्रयास किये लेकिन विपक्ष के विरोध की वजह से पिट गए अब सरकार सिर्फ गैर जनजातिय लोगों की जमीन की खरीद बिक्री के लिए प्रयास कर रही है सरकार ने इसके लिए ट्राइबल एडवाइजरी कमीटी यानि की टी एसी की एक उप्समीती गठित की है जो संथाल परगना में गैर जनजातिय लोगों की जमीन की खरीद बिक्री शुरू करनी के लिए विचार संग्रह करने में जुटी हुई है उप्समीती के सदस्यों की माने तो उनका काम सिर्फ इस शेत्र विशेश के लोगों की विचारों को राज जमीन के मुद्दे पर राजनितिक दर लोगों को आपस में बाट कर राजनितिक रोटिया सेक रही हैं और इसमें अगर सबसे ज्यादा नुकसान किसी को होगा तो वो संथाल परगना के लोग होंगे बहतर तो ये होगा कि लोग उपसमीति के माध्यम से जमीन की खरीद बिक्री से जुड़े मुद्दों पर अपने विचारों को सीधे राज्यपाल के पास विचार के लिए भेज दे पंजाब केशरी टीवी के लिए दुमका से विरेंद्र कुमार ज्या की रिपोर्ट